Hello friends, आज हम सीखेंगे present perfect tense. पहले rule समझ लीजिए, has, have plus verb की third form. जब भी किसी वाक्य में मुख्य के रे के साथ लिया है, दिया है, चुका है, चुकी है, आदी, ये सब आई, मतलब की present की समय में कोई भी काम perfect हो चुका है, जैसे की वह आ चुका है, मैं खेल चुकी हूँ, आदी, sentences की मात्यम से आप ज़्यादा अच्छे से समझ पाएंगे, चलिए कुछ sentences देखते हैं, जैसे, मैंने खाना खा लिया है, I have eaten food, उसने अपना काम खतम कर लिया है, He has finished his work, रवी स्कूल जा चुका है, रवी हैस गॉन तो स्कूल, मैंने खाना बना लिया है, I have made food, या I have cooked food, क्या आपने अंग्रेजी सीख ली है, Have you learnt English, क्या क्रिश्च स्कूल चला गया है, Has क्रिश्च गॉन तो स्कूल, मैंने अभी तक कुछ नहीं खाया है, I have not eaten anything yet, If you like my video, please subscribe.